नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे एनटीपीसी एग्जाम से संबंधित। यहाँ पर दोस्तों एक आ, कुछ अपडेट्स निकल कर आ रहे हैं कि जिससे ये संभावनाएं बन रही हैं कि जो आपका एनटीपीसी का एग्जाम है वो पहले होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे इसी से संबंधित। इस वीडियो को अंत तक आप लोग जरूर देखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे रेलवे ऑफ मिनिस्ट्री की तरफ से यहाँ पे एक अपडेट जारी किया गया है और उस अपडेट में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बता रखा है कि रेलवे ने यहाँ पर एजेंसी सिलेक्शन प्रोसेस चल रहे हैं कि कौन सी एजेंसी यहाँ पर एग्जाम कराएगी और उसके बारे में यहाँ पर टेंडर्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं और कुछ नोटिस भी जारी किए गए थे जो आप लोगों ने देखे भी होंगे, बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स के द्वारा बताए भी गए थे। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें उस अपडेट में बताई गई हैं और साथ में दोस्तों यहाँ पर यह भी बताया गया है कि जैसा कि पिछली बार जो एनटीपीसी जो रेलवे है इसने लगभग 1.89 करोड़ यानी कि जो ग्रुप डी का 2018 की यहाँ पर उन्होंने बात की है उसमें बताया कि 1.89 करोड़ लोगों का यहाँ पर एग्ज़ाम कराया गया और सक्सेसफुली बिना किसी प्रॉब्लम के वहाँ पर अच्छे से एग्ज़ाम संपन्न किया गया। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर बताई गई हैं और साथ में ये भी बताया गया कि इसी तरह से यहाँ पर नेक्स्ट एग्ज़ाम जो कि आपके 2019 में होने वाले हैं जैसे ग्रुप डी, एनटीपीसी और जो मिसलिनियस और जो एग्ज़ाम्स हैं उनकी सारी यहाँ पर बात की गई है। और दोस्तों वहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण जाने वाली बात यह है जिससे यहाँ पर यह संभावना बन जाती है कि आपका एनटीपीसी का एग्ज़ाम पहले होने की संभावना है। तो उस अपडेट में साफ साफ दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि जो टेंडर्स दिए जा रहे हैं एजेंसीज़ को यहाँ पर कि जो एजेंसी यहाँ पर एग्ज़ाम कराएगी तो उस एजेंसी को टेंडर्स देने की यहाँ पर प्रोसेस जारी है और आने वाले अपकमिंग मंथ्स में यहाँ पर जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं तो उसमें एनटीपीसी का नाम सबसे पहले लिया गया है। वो जो अपडेट यहाँ पर जारी किया गया है उसमें ये नाम पहले लिया है नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी के जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं और जो मिसलिनियस एग्ज़ाम्स होने वाले हैं उनके लिए यहाँ पर जो एग्ज़ाम एजेंसीज़ हैं और उनके लिए यहाँ पर सिलेक्शन के प्रोसेसेस जारी हैं। तो ये यहाँ पर बताया गया है। तो सबसे पहले वहाँ पर नाम एनटीपीसी का लिया गया है और फिर उसके बाद मिसलिनियस एग्जाम्स की बात की गई, मिसलियन कैटेगरी मिसलिनियस कैटेगरीज के एग्जाम की बात की गई है। वहाँ पर ग्रुप डी एग्जाम्स की बात नहीं की गई है। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों से यही कहना चाहूँगा कि जहाँ तक ये सारी जो न्यूज़ निकल कर आ रही है, इस न्यूज़ से यही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जो आपके जो एग्ज़ाम्स हैं एनटीपीसी का एग्ज़ाम्स जो है वो पहले होने की यहाँ पर संभावना दिख रही है। ऐसी यहाँ पर संभावनाएं बनकर आ रही हैं। तो मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि आप लोग अपनी प्रिपरेशन को कांस्टेंट रखें और उसको लगातार बनाए रखें, क्योंकि यहाँ पर जो एनटीपीसी का एग्ज़ाम है वो जल्द ही होने की संभावना है। अगर एग्ज़ाम होता है तो यहाँ पर ग्रुप डी के पहले एनटीपीसी के एग्ज़ाम होने की संभावना है। जैसा कि यहाँ पर अपडेट्स मिले हैं और जैसे कि ये अपडेट्स रिलीज किए गए हैं तो उसके अकॉर्डिंग उन्होंने बताया कि जो फोर्थ कमिंग एग्ज़ाम्स हैं यानी कि जो आने वाले अपकमिंग एग्जाम्स हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के द्वारा उनका बताया गया है कि एनटीपीसी और मिसलिनियस जो एग्जाम्स हैं उनके लिए यहाँ पर ये टेंडर्स और ये सिलेक्शन सारी चीज़ें की जा रही हैं। तो एनटीपीसी का नाम वहाँ पर सबसे पहले लिया गया है। तो इससे ये संभावनाएं बन जाती हैं कि आपका एनटीपीसी का एग्जाम ग्रुप डी से पहले होगा, क्योंकि उस जो अपडेट है उसमें कहीं भी ग्रुप डी का नाम नहीं लिया गया है। तो ये थी दोस्तों यहाँ पर आज की अपडेट। इसी तरह की अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।